हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Alphabet Coaching Centre में। आज तारीख है आपका 4 March, 4 March 2024 से आपके जो भी करंट अफेयर के क्वेश्चन बनेंगे आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा निवेदन है, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन को ऑन जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के क्वेश्चन को। आज के क्वेश्चन को स्टार्ट करने से पहले हम आपको पहले जो भी हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था पहले हम उसे रिवाइज करेंगे, यानी रिवीजन करेंगे। तो पहला क्वेश्चन हमने कल के वीडियो में क्या पढ़ा था, हाल ही में दुर्लभ रोग दिवस कब मनाया गया है? 29 फरवरी को। 29 फरवरी को आपका दुर्लभ रोग दिवस मनाया गया है। जब हमने, जब भी हम आपको दिवस से कोई भी क्वेश्चन लेकर के आते हैं तो उसमें हम आपको करंट अफेयर के जो भी आपके दिवस से यानी दिवस से संबंधित जितने भी आपके क्वेश्चन बनते हैं और थीम, ये सब हम आपको रिवाइज करवा देते हैं, यानी बार-बार आपको रिवाइज कराते रहते हैं। दूसरा है, हाल ही में किस मंत्रालय ने स्वाम प्लस प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? तो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन। हाल ही में वित्त मंत्रालय ने किसे नामित भारतीय वाहक के रूप में अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों के लिए अधिसूचित किया है? अकासा एयर। हाल ही में यूके के किंग के द्वारा मानद नाइटहुड से सम्मानित किया होने वाले पहले भारतीय कौन बनेंगे? तो भारतीय मित्तल बनेंगे। हाल ही में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2013 का खिताब किसने जीता है? तो चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी ने जीता है। हाल ही में एनएसजी का महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो दलजीत सिंह चौधरी को नियुक्त किया गया है। हाल ही में किसे संसद सुरक्षा का प्रमुख बनाया गया है? अनुराग अग्रवाल को। आप सभी को पता है हाल ही में संसद में बहुत बड़ा हमला हुआ था, जिसको देख करके वहां पे ये आपका सुरक्षा की दृष्टि से बहुत ही बड़ा अचूक था। तो जिसको सुधार करने के लिए संसद के नए प्रमुख बनाए गए हैं सुरक्षा के लिए, जो अनुराग, अनुराग अग्रवाल हैं। हाल ही में किस देश के पूर्व पीएम ब्रायन मुलरोनी का निधन हो गया है? कनाडा के थे वो। और हमने निधन से संबंधित जो भी क्वेश्चन बन सकते थे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की तरह दृष्टि से, परीक्षा की दृष्टि से, वो सब हमने आपको बता दिया था कल के वीडियो में। अगर आपने नहीं देखा है तो लिंक शो हो रहा होगा ऊपर, वहां पर देख सकते हैं उस पर क्लिक करके, या आप, अ, Alphabet Coaching Centre सर्च करके आप डायरेक्ट वहां पे वीडियो के सेक्शन में जा करके आपको तीन तारीख का, तीन March का वीडियो देख सकते हैं। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा। हाल ही में किस भारतीय कंपनी ने पशु कल्याण पहल वनतारा का आ, की शुरुआत की है? तो रिलायंस ने शुरू की है। अब चलते हैं आज के करंट अफेयर के पहले क्वेश्चन की तरफ, जो कि आपका बना है चार March से। हाल ही में फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, जिसको हम शॉर्ट में कहते हैं एफ ए टी एफ का नया अध्यक्ष किसे घोषित किया गया है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो राइट आंसर हो जाएगा आपका मैक्सिको। अब यहाँ पर हम एफ ए टी एफ का जो अध्यक्ष है अगले दो सालों के लिए मैक्सिको को नियुक्त किया गया है। ठीक है, मैक्सिको के एलिसा डे अंडा अनदा मैड्रोज मैड्राजो को एफ ए टी एफ की अध्यक्षता के रूप में नामित किया गया है। Financial action task force short form होता है एफ ए टी एफ, यानी इसका एफ ए टी एफ का जो फुल फॉर्म होता है financial task action task force होता है। यह अंतर सरकारी संगठन है। इसका गठन जो है उन्नीस सौ नवासी में पेरिस में आयोजित जी सेवन शिखर सम्मेलन द्वारा किया गया था। भारत जून 2010 में दो हज़ार, दो हज़ार दस से संगठन का सदस्य था, यानी जी सेवन का और एफ ए टी एफ का, यानी जी सेवन का और एफ ए टी एफ का ये सदस्य कब बना था आपका 2010 में। उद्देश्य इसका क्या रहता है कि आतंकी फंड, फंडिंग को रोकना। अब हम मैक्सिको के बारे में जान लेते हैं। महाद्वीप कौन से महाद्वीप में स्थित है मैक्सिको? उत्तरी अमेरिका में। राजधानी की बात करें तो मैक्सिको सिटी होती है। मुद्रा की बात करें तो मैक्सिकन पेसो है। राष्ट्रपति यहाँ के एंड्रेस मैनुअल लोपेज ओब्रेडोर हैं। दूसरे नंबर का क्वेश्चन क्या कहता है कि अडानी ग्रुप ने दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा गोला बारूद और मिसाइल कॉम्प्लेक्स कहाँ लॉन्च किया है? तो यहाँ पे चार ऑप्शन देख सकते हैं, तो चारों ऑप्शन में से एक ऑप्शन सही होगा आपका, जो कि उत्तर प्रदेश है। उत्तर प्रदेश में यह लॉन्च किया गया है। और यहाँ पर देखते हैं ये अडानी ग्रुप ने उत्तर प्रदेश के कानपुर में गोला बारूद और मिसाइल के कॉम्प्लेक्स का उद्घाटन किया है। और दक्षिण एशिया में सबसे बड़ा डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग कॉम्प्लेक्स भी यहीं पर है। अब हम उत्तर प्रदेश के बारे में पढ़ रहे हैं, उत्तर प्रदेश के बारे में थोड़ा बहुत जान लेते हैं। देखिए, थोड़ा बहुत कहने का अर्थ है परीक्षा की दृष्टि से जो आपके महत्वपूर्ण हो सकते हैं। राजधानी की बात करें तो लखनऊ है। मुख्यमंत्री यहाँ पर योगी आदित्यनाथ हैं। राज्यपाल यहाँ पे आनंदीबेन पटेल हैं। लोकसभा की जो सीट है सर्वाधिक आपका यूपी में है और राज्यसभा का भी यूपी में ही है। तो लोकसभा में 80 सीट है और राज्यसभा में 31 सीट है। और नेशनल पार्क की बात करें तो आपका Dudhwa national park, Pilibhit national park, Amangarh, Ranipur, sanctuary sanctuary, world life sanctuary, ये आपका क्या है? नेशनल पार्क है। उत्तर प्रदेश के Current Affairs से जान लेते हैं क्या है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। देश का पहला एआई सिटी आपका कौन सा है? लखनऊ। एआई का फुल फॉर्म क्या होता है? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट होता है। क्या होता है? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट होता है। दुनिया का सबसे बड़ा मेडिटेशन सेंटर ये आपका कहाँ पर खोला गया है? वाराणसी में खोला गया है। अयोध्या राम मंदिर का उद्घाटन कब हुआ है? ये आपका 22 जनवरी को हुआ है। सभी लोगों को पता है, देश विदेश की ये चर्चाएं हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संभल जिले में श्री कल्कि धाम मंदिर का शिलान्यास किया है और यूपी सेमीकंडक्टर नीति लागू करने वाला चौथा राज्य बन गया है। तीसरे नंबर का क्या है? हाल ही में बीडब्ल्यूएफ पैरा बैडमिंटन विश्व चैंपियनशिप 2024 कहाँ आयोजित हुई है? तो चार ऑप्शन दिए गए हैं यहाँ पर, तो आप यहाँ पर इसको देख करके बता सकते हैं कि आपका थाईलैंड ऑप्शन सही होगा। अब देखिए थाईलैंड, अब यहाँ पर इससे संबंधित क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पर देखते हैं। आयोजन जो हुआ है थाईलैंड के पटाया में हुआ है, यानी पटाया जो आपका एक शहर है जो कि थाईलैंड में है। P B W F para badminton विश्व चैंपियनशिप 2024 में प्रथम स्थान पर जो रहा वो चीन रहा, दूसरे स्थान पर इंडोनेशिया और तीसरे स्थान पर भारत रहा है। यानी ये आपका डब्ल्यू बी डब्ल्यू एफ से अगर पूछा जाता है पैरा बैडमिंटन से, तो पहले स्थान पे कौन सा था, कौन सा देश? चीन था फर्स्ट पे। सेकंड पे कौन सा? इंडोनेशिया। इंडोनेशिया की जका-, राजधानी क्या होती है? जकार्ता होती है। क्या होती है? जकार्ता होती है। और तीसरा इस स्थान पे आपका कौन सा था? Bharat. B W F para badminton विश्व चैंपियनशिप 2024 में भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ियों ने 18 पदक जीते, जिसमें 3 स्वर्ण थे और 4 रजत थे और 11 आपका कांस्य पदक शामिल था। स्वर्ण पदक विजेता सुहास एथिराज और कृष्ण नागर, प्रमोद भगत ये थे। बी डब्ल्यू एफ का फुल फॉर्म क्या होता है? बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन होता है। स्थापना इसका 1934 में हुआ था। मुख्यालय इसका आपका कुआलालंपुर में होता है, जो कि मलेशिया में पड़ता है। चौथे नंबर का क्वेश्चन देख लीजिए क्या कह रहा है, किस वर्ष तक इसरो चंद्रयान 4 को लॉन्च करेगा? तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा बी वाला आपका राइट आंसर हो जाएगा। वर्ष 2028 तक इसरो जो है वो चंद्रयान 4 लॉन्च करने वाला है। आप सभी को पता है कि चंद्रयान 2 जो साउथ पोल पर गया था वो सफल लैंडिंग नहीं रहा था, यानी वो असफल हो गया था। लेकिन थर्ड जो चंद्रयान था वो आपका सफल लैंडिंग था और पहला देश बन गया था भारत जो साउथ पोल पर पहुंचा था। आप सभी को यहाँ पर हम एक बार फिर से रिपीट करा देते हैं। चंद्रयान थ्री के सफल होने के बाद अब चंद्रयान फोर लॉन्च करने की तैयारी में लगा हुआ है, जो कि 2028 में लॉन्च करेगा। दो हज़ार, सॉरी, चंद्रयान फोर मिशन का जो मकसद है, क्या मकसद है कि दक्षिणी ध्रुव के पास उतरने और चट्टान के नमूनों, नमूने एकत्र करने का है। इसरो के मुताबिक चंद्रयान फोर में 350 किलोग्राम का रोवर तैनात रहेगा। चंद्रयान फोर को लूपेक्स मिशन भी कहा जाता है। यदि चंद्रयान फोर सफल होता है तो भारत चांद की सतह से नमूने वापस धरती पर लाने वाला चौथा देश बन जाएगा। इसरो, इसरो ने इसकी, अब इसरो का फुल फॉर्म देख लेते हैं। इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन हो जाता है। स्थापना की बात करेंगे तो 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर में इसकी स्थापना हुआ था। इसके मुख्य अध्यक्ष कौन है? मुख्यालय नहीं होगा यहाँ पर, ये आपका मुख्य अध्यक्ष ये सोमनाथ हैं। पांचवें नंबर का क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस कब मनाया गया है? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा आपका एक March को। एक March को आपका मनाया गया है। अब देखिए, एक नागरिक सुरक्षा और आपातकालीन तैयारियों के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए इसे दुनिया भर में मनाया जाता है। 1990 में अंतर्राष्ट्रीय नागरिकों नागरिक सुरक्षा संगठन ने 1 March को विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस के रूप में नामित किया है, जिसका उद्देश्य ये रहा है कि दुर्घटनाओं और प्राकृतिक आपदाओं और अन्य आपात स्थितियों से व्यक्तियों और उनकी संपत्तियों की सुरक्षा को बढ़ावा देना है। छठे नंबर का क्वेश्चन है, हाल ही में दुनिया में सबसे कम प्रजनन दर कहाँ दर्ज की गई है? तो आप सभी लोग ऑप्शन को देख करके एक अनुमान लगा सकते हैं कि कौन सा देश हो सकता है। आप सभी को पता है कि चाइना जो है जनसंख्या की दृष्टि से टॉप पर था, अब सेकंड नंबर पे आ गया है, भारत की जनसंख्या अधिक हो गई है। तो बचे आपका कौन सा? ना तो ये हो सकता है, ना ही पहला, ना तो चीन होगा, ना तो भारत होगा। बचे जापान का, तो जापान का हो सकता है क्योंकि कम प्रजनन दर है, लेकिन राइट आंसर हो जाएगा साउथ कोरिया। आप सभी को पता है कि साउथ कोरिया जो है तानाशाह का देश है। दक्षिण कोरिया की प्रजनन दर जो पहले से दुनिया में सबसे कम है, 2023 में गिरकर यह नए रिकॉर्ड निचले स्तर तक पहुंच गई है। कोरिया के आंकड़े से यह पता चला है कि एक दक्षिण कोरियाई महिला प्रजनन जीवन के दौरान अपेक्षित शिशुओं की औसत जो संख्या है 2022 में दशमलव सात आठ से गिर करके दशमलव सात दो हो गई है। देखिए, जो आपका हमने बताया है कि तानाशाह, तानाशाह जो आपका है वो नॉर्थ नहीं, नॉर्थ कोरिया यानी उत्तर कोरिया आपका तानाशाह है, साउथ कोरिया तानाशाह नहीं है।
साउथ कोरिया के बारे में जान लेते हैं। साउथ कोरिया की राजधानी होती है सियोल, मुद्रा है दक्षिण कोरियाई वोन और प्रधानमंत्री है हान डक सू और राष्ट्रपति है यूं सुकवेवोल। अगला क्वेश्चन है आपका सातवें नंबर का, हाल ही में अट्टुकल पोंगल पर्व कहाँ मनाया गया है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा केरल। तो केरल में यह पर्व मनाया गया है। तो केरल की राजधानी आपका तिरुवनंतपुरम में अटकल पोंगल अटक्कल पोंगल का पर्व मनाया जा रहा है। अनुकूल पोंगल के बारे में, यानी अटक्कल पोंगल के बारे में जान लेते हैं। यहाँ पे अनुकूल लिखा है, ये आपका अट्टुकल पोंगल होगा। को दुनिया में महिलाओं की सबसे बड़ी सभाओं में से एक कहा जाता है, जहाँ महिलाओं को लाए एक सा भगवती मंदिर में देवी का जश्न मनाने के लिए एक साथ मिलते हैं। अट्टुकल भगवती मंदिर, यह मंदिर देवी भगवती को समर्पित है। महिलाओं के सबरीमाला के रूप में भी जाना जाता है और यह मंदिर वार्षिक अनुकूल पोंगल त्योहार के लिए महिला भक्तों के सबसे बड़े समूह को आकर्षित करता है। भारत, अब देखिए ये आपका कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये कह सकते हैं कि जीके का क्वेश्चन है। क्या है? जीके का क्वेश्चन है। भारत के संविधान में भारत को किस रूप में वर्णित किया गया है? तो राज्यों का संघ में वर्णित किया गया संविधान में। संघ लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किसे प्रस्तुत करता है? उपराष्ट्रपति को करता है। भारत के अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति कौन करता है? भारत के राष्ट्रपति करते हैं। भारत में सार्वभौम वयस्क मताधिकार किसके द्वारा प्रदान किया गया है? भारत के संविधान द्वारा। जब संविधान के अतिक्रमण के लिए राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाना हो तब आरोप किसके द्वारा लगाया जाएगा? संसद की किसी भी सदन द्वारा, चाहे वो लोकसभा चाहे वो राज्यसभा। भारतीय संविधान के अनुसार कौन सा युद्ध की घोषणा करने के करने अथवा शांति की स्थापना करने के लिए वैधानिक रूप से सक्षम है? राष्ट्रपति। आठवें नंबर का क्वेश्चन क्या है? दुनिया की पहली वैदिक घड़ी किस शहर में स्थापित है जिसका उद्घाटन उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा उज्जैन। उज्जैन कहाँ पड़ता है? एमपी में पड़ता है, मध्य प्रदेश में पड़ता है।
देखिए विक्रमादित्य घड़ी, ठीक है, समय की वैदिक कैलकुलेशन पर आधारित है। घड़ी क्या है, एक सूर्योदय से दूसरे सूर्योदय तक के समय की गणना करेगी। दो सूर्योदयों के बीच की अवधि जो को 30 भागों में विभाजित किया जाएगा, जिसकी एक घंटा 48 मिनट का होगा। मतलब कि एक घंटा 48 मिनट का होगा और एक दिन में 24 नहीं बल्कि 30 घंटे होंगे, जिसमें घंटों की मुहूर्त मुहूर्त में बांटा गया, यानी घंटों को मुहूर्त में बांटा गया है। नौवें नंबर का क्वेश्चन देखिए, हाल ही में किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री ब्रायन मुलरोनी का निधन हो गया है? तो ये आपका कनाडा। सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला न्यायाधीश कौन है? फातिमा बीबी। गजल गायक पंकज उदास। कर्नाटक के पूर्व जूनियर क्रिकेटर थे कौन? के होयसला, जो चौंतीस वर्ष की उम्र में इनका निधन हो गया है। डॉक्टर आर नित्यानंद, ये भारत की पहली मौखिक गर्भ निरोधक गोली सहेली खोज करने वाले डॉक्टर नित्यानंद का निधन हुआ है। शास्त्रीय गायिका प्रभा अत्रे का निधन हुआ है। मशहूर उर्दू गायक मुनव्वर राणा, इनका निधन हो गया है। मनोहर जोशी महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री थे, इनका भी निधन हो गया है। प्रसिद्ध जैन आचार्य विद्यासागर महाराज, इनका भी निधन हो गया है, विद्यासागर महाराज जी का। देश के सबसे उम्रदराज टेस्ट क्रिकेटर दत्ताजी राव गायकवाड़ का सयानी का निधन हो गया है। भारत के सबसे उम्रदराज सांसद और समाजवादी पार्टी के नेता शफीकुरी रहमान बर्क का भी निधन हो गया है। लास्ट क्वेश्चन है आपका इस सेशन का, क्या है कि आपका नफरत फैलाने वाले शो को शो की वजह से news broadcasting and digital standard authority, जिसको हम एनबीडीएसए ने किन न्यूज चैनलों पर जुर्माना और वीडियो हटाने का आदेश दिया है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा न्यूज़ 24 और न्यूज नेशन और एनडीटीवी पर। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। तो मिलते हैं ऐसे ही रोचकदार और आपकी परीक्षा की तैयारी के लिए क्वेश्चन लेकर के आएंगे अगले वीडियो में और बेहतरीन। तब तक के लिए देखते रहें और खुश रहें। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।